सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल youtube channel और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में और मैं हूं मौलिका शर्मा। मात्र गुरु के सम्मुख बैठने का अर्थ ये नहीं होता कि आपने गुरु को प्राप्त कर लिया है। गुरु के सम्मुख बैठकर आप गुरु की हिस्सा बनते हैं, गुरु की महत्ता को जान पाते हैं। मात्र गुरु के दर्शनों से आप अपने जीवन की समस्त समस्याओं का समाधान बड़ी ही सरलता से, बड़ी ही आसानी से कर पाते हैं। और आज एक से ही गुरु के दर्शन हम भी आपको कराएंगे। हम बात कर रहे हैं गंगा प्रसाद मौनी जी महाराज की। तो चलिए आज फिर से शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, दर्शन करेंगे महाराज श्री के। गुरु जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
आशीर्वाद।
गुरुश्री, सबसे पहले आप हमें बताएं कि गुरु का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, किस प्रकार गुरु की पहचान की जा सके।
गुरु शब्द के अर्थ कई निकलते हैं। गुरु में दो शब्द हैं, एक गु और रू।
हम्म।
गु कहते हैं, एक गुरु कहते हैं जो गु भारी होता है।
हम्म।
गुरु का मतलब है जो भारी है। गुरुवीम अपि उपकृतिम मत्वा, कि जो भारी है वो गुरु है।
हम्म।
और जो अज्ञान रूपी अंधकार को दूर करता है वो गुरु है।
हम्म।
तो समाज में आज जो अज्ञानता है और सद्मार्ग दिखाने वाला वो गुरु होता है। तो स-, गुरु का सही शब्द ये है कि जो समाज से, जो हमारे विचारों से, जो अज्ञान रूपी विचार हैं या हमारे विचार जो कुमति से जुड़े हुए हैं, उनको दूर करने वाला गुरु होता है।
जी, तो सही गुरु के दर्शन हमने कर लिए हैं या फिर सही गुरु की पहचान कैसे हो, ये भी आप हमें बताएं।
देखिए, गुरु की पहचान तो ज्ञान से ही होती है और दोनों का ही ज्ञान जरूरी है।
हम्म।
परख आपकी भी काम करेगी उसमें और गुरु की भी काम करेगी।
हम्म, हम्म।
और ऐसा ही नहीं, वैसे गुरु को ही नहीं परखना चाहिए, शिष्य भी, शिष्य को भी परखता है गुरु।
जी बिल्कुल, यहीं से एक प्रश्न भी उठता है जी, जिस प्रकार शिष्य को तलाश रहती है गुरु की, क्या गुरु को भी तलाश रहती है एक ऐसे शिष्य की?
हाँ, बिल-, बिल्कुल रहती है, बिल्कुल रहती है।
हम्म, हम्म।
जब तक शिष्य सद शिष्य नहीं होगा तो गुरु उसको पूर्ण ज्ञान भी नहीं देगा और ना ही गुरु को, गुरु का पूर्ण ज्ञान वो ले सकता है।
हम्म।
पूर्ण ज्ञान जो सदशिष्य होगा वही ले सकता है।
जी, पूर्ण ज्ञान से क्या अर्थ महाराज श्री?
देखिए, पूर्ण ज्ञान जो हमारे पूज्य गुरुदेव ने बताया है, ज्ञान दो प्रकार का ज्ञान है।
हम्म। हम्म।
एक ज्ञान होता है पराज्ञान, एक होता है अपराज्ञान।
हम्म।
ठीक है, अपराज्ञान क्या है और पराज्ञान क्या है? अपराज्ञान है जिन चीज़ों से, जिस विवेक से हम भौतिक वस्तुओं का संग्रह करते हैं। जैसे कोठी, कार, बंगला, धन, संपत्ति, वैभव, ये सब एकत्र करना है, धनार्जन करना है या उसका उपभोग करना है, और ये आवश्यक भी है, ऐसा नहीं है कि इसकी आवश्यकता नहीं है। कभी भी <clears throat> हमें यह विचार नहीं करना चाहिए कि धनार्जन नहीं करना चाहिए।
हम्म।
धनार्जन कीजिए, मगर विशेष बात क्या है कि उस धनार्जन को करने के बाद, धन को अर्जित करने के बाद उसकी गति कहाँ है, उसको लगाया कहाँ जा रहा है,
हम्म। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है।
बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
धनम धर्मस्य साधनम, धर्म का साधन है धन।
हम्म। हम्म।
यदि हमारा धन धर्म में लगा है तभी वो सार्थक है।
हम्म।
तो हमारा जो ज्ञान है, अपरा ज्ञान है, वो केवल धन संचय के लिए,
हम्म।
भौतिक वस्तुओं के की उपलब्धि के लिए, उनको प्राप्त करने के लिए, ये हो गया अपरा ज्ञान।
हम्म।
मगर जो सही ज्ञान है, जो सदगुरु से मिलता है और सदगुरु को परख करने के बाद देना चाहिए, वो सदशिष्य यदि पात्र है तभी ज्ञान देना चाहिए।
हम्म।
वो ज्ञान है पराज्ञान। पराज्ञान क्या है? आत्मा से परमात्मा को मिलाना,
हम्म।
आत्मा से परमात्मा को मिलाना, उसका रास्ता बताना, सद्मार्ग दिखाना, ये है पराज्ञान।
परमात्मा का मिलन। हम्म।
तो दोनों ज्ञान में मैंने आपको बताया।
हम्म।
सदगुरु सदशिष्य जानकर परख लेके, वैसे तो भागवत जी के ग्यारहवें स्कंद में भी कहा है, वेदा ब्रह्मात्म विषया त्रिकांड विषयाय में परोक्षवादा ऋषिया परोक्षम च मम प्रियम शब्द ब्रह्म सुदुर्बोधम ज्ञानेन्द्रिय मनोमयम वेदा ब्रह्मात्म विषया।
हम्म। हम्म।
ये वेद के तीन कांड हैं, वेदा ब्रह्मात्म विषया त्रिकांड विषयाय में, और तीनों कांड हैं।
हम्म।
परोक्षवादा ऋषिया, विशेष बात क्या है यहाँ पे, क्या कहना चाहता हूं मैं कि संत महात्मा भी और गुरुदेव भी परोक्षवादी हैं। परोक्षवादी मतलब जो तत्व है, जो ज्ञान है, जो पराज्ञान है, उसको घुमा फिरा कर बताते हैं,
हम्म। सीधे नहीं बताते।
सीधा नहीं बताते। उसका एक कारण है, वो भी बताऊंगा यदि आप उसमें प्रश्न कर रहे हैं तो ये भी है।
हम्म। जी, जी। हम्म।
यदि सीधा सीधा बता देंगे तो उसकी महत्वता खत्म हो जाती है, समाप्त हो जाती है।
हम्म।
वही राम एक मंत्र है, महामंत्र है राम।
हम्म।
यदि हम सिंपली किसी को कहेंगे भाई राम नाम का जाप करो, नहीं मानेगा। हाँ, राम तो हम रोजाना ही करते हैं, राम राम करते हैं, आते समाज में देखते हैं, आते हैं सुबह उठते हैं, गुरुजी ने कहा है प्रातःकाल में उठ के माता पिता को आशीर्वाद, उनका माता पिता का आशीर्वाद लेना है, राम राम करना है, ये बोलना है, तो उसकी महत्वता कम हो जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
जब उसको बताएंगे ऐसे उसकी परख करके शिष्य की, और उसे ज्ञान देंगे और उसमें बताएंगे क्या तत्व है इसके अंदर, क्या सार है, तब उसकी महत्वता होगी।
कम हो जाएगी। हम्म।
तो परोक्षवाद ऋषिया, मगर भगवान कृष्ण कह रहे हैं परोक्षवाद ऋषिया परोक्षम च मम प्रियम, वो परोक्षवादी मुझे भी प्रिय हैं, ये भगवान कह रहे हैं खुद।
लेकिन हम्म। जी।
ऐसे संत महात्मा, ऐसे गुरु मुझे पसंद हैं।
हम्म।
तो ये पराज्ञान की बात है और हमें पराज्ञान के लिए ही संत लोग शरीर धारण करते हैं और उनका गुरु का तो सही मार्ग मार्गदर्शन ही पराज्ञान।
हम्म।
बिना पराज्ञान के अपराध तो सब लोग वैसे ही अपने विवेक को इस्तेमाल कर लेते हैं।
जी महाराज श्री, यहाँ से एक विशेष प्रश्न ये उत्पन्न होता है, क्या व्यक्ति गृहस्थ में रहकर भी उस परमेश्वर को प्राप्त कर सकता है या नहीं, ये आप हमें बताएं।
जी, बहुत अच्छा प्रश्न आप कर रही हैं मोनिका जी।
हम्म।
आपके सारे प्रश्नों का तो मैं सोचता हूँ कि बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं जो समाज से जुड़े हुए हैं और बहुत महत्वपूर्ण सब प्रश्न है ये।
जी।
आज तक किसी ने किया नहीं, पहली बार आप कर रही हैं, तो इसका बताएं आपको।
हम्म। हम्म।
गृहस्थ में रहकर ही परमात्मा से मिलने का अभ्यास करना चाहिए और कभी भी जब आपने एक बार गृहस्थ जीवन में प्रवेश कर लिया तो उसका त्याग भी नहीं करना, क्योंकि वो भी पाप है, वो दोष है।
हम्म। बिल्कुल।
ये मेरे पूज्य गुरुदेव कहते हैं। पूज्य गुरुदेव ने कहा है कि जब गृहस्थ में आपने कदम रख दिया तो गृहस्थ में रहकर ही हमें परमात्मा से मिलना है, हमें आत्मलाभ प्राप्त करना है जो सर्वोपरि है। आत्मलाभ ही सबसे बड़ा लाभ है। आत्मलाभात परम लाभम न विद्यते, आत्म सुखात परम सुखम न विद्यते। आत्म सुख और आत्मलाभ क्या है? अपने को पहचानना, आत्मा में देखना। अब प्रश्न जो आपका आता है कि घर में रहकर ही क्या हम परमात्मा से मिल सकते हैं? बिल्कुल मिल सकते हैं। हमारे वेदों में भगवान ब्रह्मा ने जब सृष्टि का प्राकट्य किया और सृष्टि आगे बढ़ी तो चार वर्ण बनाए और चार ही आश्रम बनाए। और चार आश्रम में सबसे पहला आश्रम ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम, ये बनाए। तो एक साल से लेके 25 साल की आयु तक का ब्रह्मचर्य आश्रम बनाया। उसमें विद्या अध्ययन करना है, पैरों पे खड़े होने के लिए जो भी कुछ करना है वो सब करना है।
हम्म।
25 साल से लेके 50 वर्ष की आयु तक आपको गृहस्थाश्रम में प्रवेश करना है। गृहस्थाश्रम में बच्चों को अच्छी शिक्षा दीक्षा देकर उनको उनके पैरों पे खड़े करना है। और इक्यावन वर्ष से पिचहत्तर साल की आयु तक ये वानप्रस्थ आश्रम है और इस वानप्रस्थ आश्रम का त्याग नहीं करना, इससे बाहर नहीं जाना। वानप्रस्थ आश्रम का मतलब ये नहीं कि आप वन में चले जाओ, घर में रहना है, घर में ही पूजा अर्चना करके, वंदना करके, गुरु ज्ञान लेकर, और जैसा गुरु ने बताया है वही आपको करना है और उसके द्वारा ही आप परमात्मा से मिल सकते हैं।
लेकिन महर्षि यहाँ पर एक प्रश्न और उठता है, व्यक्ति को क्या पता कि कब उसकी मृत्यु होनी है, तो क्या वो पहले ही सचेत ना हो, पहले ही राम का नाम ना ले?
हम्म, बिल्कुल ले, बिल्कुल ले।
हम्म।
मेरे पूज्य गुरुदेव ने तो इतना बताया है। अब अब एक चर्चा चलेंगी तो बहुत लंबी चर्चा हो जाएगी।
जी।
वृद्धावस्था में तो कुछ हो ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
जो मेरे और बच्चों की आयु है, केवल आप कर सकते हैं तो युवावस्था से जैसी आपकी आदत हो जाएगी, जो आप करेंगे वो युवावस्था से जो कर लेंगे वही आपको आगे कर का अभ्यास हो जाएगा। वृद्धावस्था में क्या करेंगे? वृद्धावस्था में तो जब आपका शरीर शिथिल हो जाएगा तो आप अच्छी तरह से भोजन भी ग्रहण नहीं कर सकते, अच्छी तरह से बिस्तर पर लेट भी नहीं सकते, बेशक आपके पास सारी सुविधाएं हों।
हम्म।
मेरे पूज्य गुरुदेव ने क्या कहा है, देखिए हमारे वेदों में, शास्त्रों में, सब में बताया है कि जब तक आपके शरीर में शक्ति है, यावत् स्वस्थम इदम कलेवर गृहम यावच्च दूरे जरा यावच्चेन्द्रिय शक्तिर प्रतिहता यावच्छयो नायुषः आत्मश्रेयसी तावदेव विदुषा कार्यः प्रयत्नो महान प्रोदीप्ते भवने तु कूपखननं प्रत्युद्यमः कीदृशः। ये कहा गुरुदेव ने, यावत स्वस्थम इदम कलेवर गृहम, जब तक आपका ये शरीर रूपी कलेवर, ये गृह, ये आपका घर, ये जो शरीर रूपी घर है, जब तक ये स्वस्थ है, अर्थात आपको युवावस्था है, यावत स्वस्थम इदम कलेवर गृहम यावच्च दूरे जरा, जब तक आपका बुढ़ापा दूर है, यावत चेंद्रिय शक्ति प्रतिहता, जब तक आपकी इंद्रियों में शक्ति है, आप अच्छी तरह से बोल सकते हैं, अच्छी तरह से देख सकते हैं, सुन सकते हैं, चल सकते हैं, आपके सारे अंग ठीक तरह से काम करते हैं, तब तक यावत चेंद्रिय शक्ति प्रतिहता यावत क्षयो नायुषः, जब तक आपकी आयु नष्ट नहीं हुई, अर्थात जब आपकी आयु ही चली जाएगी तो क्या होगा, फिर तो कहीं और जाने की तैयारी होगी।
बिल्कुल।
उसमें गुरुदेव ने बहुत अच्छा उदाहरण भी दिया इसी मंत्र के द्वारा।
यावत चेंद्रिय शक्ति प्रतिहता यावत क्षयो नायुष है आत्मश्रेयसी तावदेव विदुषा। जो आत्म कल्याण करना चाहते हैं, जो आत्मलाभ प्राप्त करना चाहते हैं, आत्म सुख प्राप्त करना चाहते हैं, जो कि मैं पहले बता चुका हूं आपको, आत्म लाभात परम लाभम न विद्यते। आत्मलाभ के मुकाबले का कोई लाभ नहीं है और आत्म सुख के मुकाबले का कोई सुख नहीं है।
आत्म सुख, आत्मलाभ व्यक्ति कैसे प्राप्त करे, ये भी आप हमें बताएं।
आत्मश्रेयसी, आत्मश्रेयसी तावदेव विदुषा, जो विद्वान लोग हैं, जो ज्ञानी लोग हैं, जो सदमार्ग पर निकले हुए हैं, चाहे वो संत हैं, महात्मा हैं, गुरु लोग हैं, वो युवावस्था में ही अपना सारा कल्याण का मार्ग प्रशस्त मार्ग ढूंढ लेते हैं, उसकी तैयारी कर लेते हैं। वृद्धावस्था में कुछ नहीं होगा। देखिए उदाहरण क्या दिया, आत्मश्रेयसी तावदेव विदुषा कार्य है प्रयत्नो महान, जितने भी कार्य महान काम करने होते हैं वो पहले कर लेते हैं। और उसके बाद जब वृद्धावस्था आती है तो क्या होता है, वो तो ऐसे है, प्रोदीप्ते भवने तु कूप खननम, जैसे घर में आग लग जाए, किसी आप, आपके जो आपकी फैक्ट्री है, कंपनी है, किसी में भी यदि कहीं अग्नि प्रज्वलित हो जाए तो फिर आप क्या करेंगे?
जी।
वो तो ठीक ऐसे होगा जैसे अरे भाई आग लगी है, सबको बुलाओ, जल्दी बुलाओ, प्रोदीप्ते भवने तो कूप खननम, सबको बुलाना है, भाई आग लगी है, कुआं खोदो, कुआं खोदो, और कुआं खोद के पानी निकालो और आग को बुझाना है।
बुझाना है, बिल्कुल।
प्रोदीप्ते भवने तो कूप खननम प्रत्युद्यम कीदृश है, ये उद्यम करने से फिर क्या लाभ?
हम्म।
तो प्रत्युद्यम कीदृश, ये तो ठीक ऐसे है, यदि आप वृद्धावस्था में कुछ करते हैं तो ठीक ऐसे है जैसे घर में आग लगी है और फिर लोगों को एकत्र करके कुआं खोदेंगे, पानी निकालेंगे, तब अग्नि बुझाएगी, तब तक क्या बचेगा।
जी। बिल्कुल।
इसलिए युवावस्था ही बताई है, युवावस्था से ही जो आपको अभ्यास हो जाएगा आत्मलाभ प्राप्त करने के लिए। भगवान कृष्ण कब लगे?
हम्म।
भगवान कृष्ण चौदह वर्ष की अवस्था में गुरु की शरण में गए, गुरु ज्ञान लिया। भगवान राम चौदह वर्ष की अवस्था में ही गुरु की दीक्षा दीक्षा ली उन्होंने, और वहां से उसके बाद उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया।
जी बिल्कुल। हम्म।
और आज वही अमर हैं। जो लोग युवावस्था में ज्ञान ले लेते हैं, गुरु ज्ञान ले लेते हैं, गुरु दीक्षा ले लेते हैं, वही आगे सफल होते हैं। हमें युवावस्था में ही ये ज्ञान लेकर और ज्ञान के मार्ग में लग जाना चाहिए।
हम्म।
ब्रह्मचर्य आश्रम के बाद जो गृहस्थ आश्रम बताया मैंने आपको, आपका प्रश्न था कि घर में रहकर ही हमें परमेश्वर से मिल सकते हैं कि नहीं मिल सकते?
हम्म। परमेश्वर के दर्शन। हम्म।
बिल्कुल मिल सकते हैं, इसमें कहीं। और गृहस्थ धर्म को मेरे पूज्य गुरुदेव ने तो ये बताया है कि गृहस्थ धर्म ही सबसे बड़ा धर्म है। यदि आप गृहस्थ धर्म में हैं तो गृहस्थ धर्म का पालन करते हुए आध्यात्म के लिए भी समय निकालिए। ऐसा नहीं है कि आप हर समय गृहस्थ में रहेंगे तो गृहस्थ में रहने के बाद जब आपने गुरु ज्ञान ले लिया तो समय निकालिए उसके लिए, और समय निकलेगा तो आप जरूर परमात्मा से मिल पाएंगे।
हम्म। जी।
गृहस्थ धर्म का तो कई मैं लाभ भी बता सकता हूँ आपको। देखिए, हमारे बॉडी के पांच विकार हैं, हमारे जो इंद्रियों के विषय हैं, रूप, रस, गंध, शब्द और स्पर्श। ये हमारे पांच जो इंद्रियों के विषय हैं, ये पांचों, इनमें दो जो हमारे इंद्रियों के दोष हैं, जो प्रबल इंद्रियां हैं, वो दो हैं, एक रसना और एक स्पर्श।
जी। हम्म।
तो इंद्रियां जो हमारी पांचों हैं, आंखें अच्छा अच्छा देखना पसंद करती हैं, सुंदरता देखना पसंद करती हैं, कान अच्छा सुनना पसंद करते हैं। तो उनमें सबसे पहले जो मेरे पूज्य गुरुदेव कहते हैं, दो इंद्रियों के लिए बहुत जोर देते हैं। एक तो रसना का स्वाद। रसना वृद्धावस्था में भी हमें सुंदर और स्वादिष्ट भोज्य पदार्थ चाहती है, चाहे पेट में हमारे डाइजेशन करने की, डाइजेस्ट करने की हिम्मत ना हो, क्षमता ना हो, फिर भी ठीक है जी।
बिल्कुल। क्षमता ना हो, लेकिन फिर भी। बिल्कुल।
और दूसरा स्पर्श का, वृद्धावस्था में भी आपने भी पेपर में देखा होगा, आप तो खैर चैनल से जुड़े हैं तो आपने देखा होगा कि नब्बे वर्ष की आयु के बाद भी आदमी पथभ्रष्ट हो जाता है।
जी बिल्कुल।
जी। तो इन दोनों के ऊपर विशेष ध्यान रखना है। मैं एक बात जानता हूं कि आदमी गृहस्थ में रहने के बाद सब चीज़ों पे कंट्रोल कर सकता है,
लेकिन स्वयं में संयम कैसे हो ये भी ज़रूरी है, वो कैसे हो सकता है संभव?
देखिए, संयम, संयम के लिए तो हमें आत्मलाभ, देखिए जब गुरु दीक्षा आपने ले ली तो गुरु दीक्षा में सबसे पहले यही बताते हैं, भैया थोड़ा संयम से रहना है।
हम्म।
जब आप संयम का अभ्यास करेंगे, एक तो आसान तरीका मैं बता देता हूं आपको।
जी।
सबसे बड़ी बात है कि आप अपने जीवन को व्यस्त रखने का अभ्यास कीजिए।
हम्म।
आप व्यस्त रहेंगे तो आप पथभ्रष्ट नहीं हो सकते, ये मेरा अनुभव है अपना। आप जितना समय निकालें आध्यात्म के लिए निकालें, गुरुजी ने क्या बोला, गुरु शरण में जाने के बाद गुरु ने क्या मंत्र बोले, आपको क्या सिखाया, कितना सीखा, उस पर मनन करें।
हम्म।
जब भी आपका मन भटके तो ले आइए, ग्रंथों में ले आइए, संगति अच्छी रखिए।
हम्म।
मेरे पूज्य गुरु तो संगति के लिए बहुत जोर देते हैं।
जी।
यदि आपकी संगति भी अच्छी हो गई तो आपका कल्याण हो जाएगा। और बल्कि हमारे तो गुरुदेव ने एक सीक्वेंस बनाई है और सीक्वेंस में बताया है कि आपके संगति से और स्वाध्याय से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, केवल इतने से।
जी।
और वो सीक्वेंस है, आपको मैं बताता हूं। जैसी संगति जैसा स्वाध्याय वैसे विचार, अर्थात जैसे आपकी संगति होगी, जैसे लोगों के साथ बैठोगे आप, संत महात्माओं के साथ बैठोगे या उनकी वाणी को श्रवण करके उसके ऊपर मनन करोगे तो, और स्वाध्याय, अच्छे ग्रंथों का अध्ययन।
हम्म।
अध्ययन जैसा आप करोगे आपका स्वभाव वैसे ही हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो जैसी संगति जैसा स्वाध्याय वैसे विचार, आपके विचार वैसे ही होंगे, और जैसे विचार वैसे कर्म।
हम्म।
भाई हम पहले किसी भी काम को अब हमने माला जाप करना है तो विचार तो पहले ही आया ना, और कर्म, कर्म करना शुरू कर दिया, भगवान के जाप शुरू कर दिया।
कर्म, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
जैसे कर्म वैसा स्वभाव।
हम्म।
कहाँ से आया जी? पहले आया संगति, स्वाध्याय, विचार, और विचार के साथ ही आए आपके कर्म।
कर। हम्म।
जैसे कर्म वैसा स्वभाव, आपके जैसे कर्म होंगे वैसे ही आपका स्वभाव बन जाएगा हमेशा के लिए, एक दिन के लिए नहीं, परमानेंटली वो आपका स्वभाव बन जाएगा। और जैसा स्वभाव वैसा चरित्र,
बिल्कुल।
आपका करेक्टर वैसे ही हो जाएगा।
वैसा ही हो जाएगा।
हुँ?
हम्म।
और जैसा चरित्र वैसा भाग्य।
बिल्कुल।
तो आपकी केवल संगति मात्र से, आपकी सोसाइटी मात्र से आपका भाग्य बदल रहा है।
हम्म।
और यदि भाग्य अच्छा होगा तो मोक्ष में भी देर नहीं लगेगी, आपको तो मोक्ष प्राप्त हो जाएगा अपने आप।
प्राप्त हो जाएगा। इन तमाम चीज़ों में आपने राह दिखाई कि यदि हम गुरु का सानिध्य लेंगे, शरण लेंगे, तो ही हमें मोक्ष या फिर गति प्राप्त हो सकती है।
जी
क्या बिना गुरु दीक्षा लिए हम क्या मोक्ष को प्राप्त नहीं कर सकते, अपने स्वभाव में परिवर्तन नहीं ला सकते हैं? साथ ही साथ जैसे कि आपने मन पर संयम रखने की बात करी, क्या वो तमाम चीज़ें हम तभी प्राप्त नहीं कर सकते महाराज श्री?
बिल्कुल कर सकते हैं। बिना गुरु, देखिए जब तक, वैसे तो बिना गुरु के ज्ञान तो आपको प्राप्त नहीं हो पाएगा, क्योंकि मेरा भी अनुभव अपना है।
हम्म हम्म। जी।
आ, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ अपने अनुभव में।
हम्म।
हमने वेदों का अध्ययन किया, पुराणों का अध्ययन किया, तो पुराण के अध्ययन में ही ऐसे ऐसे क्लिष्ट शब्द हैं जिनको हमने भरसक प्रयास कर लिया, बिना गुरु के हम उनको रीड भी नहीं कर पाए, रीड भी नहीं कर पाए।
हम्म।
और चलिए बड़े ग्रंथों को छोड़ दीजिए, भगवत गीता के बारे में तो सब जानते होंगे। भगवत गीता के पांचवें अध्याय के आठवें और नौवां श्लोक है एक, वो पूरा दो ही लाइन में है, दो श्लोक।
हम्म।
हमने प्रयास किया, नहीं पढ़ पाए। गुरु की शरण में उन्होंने ऐसा पढ़ा दिया, और वो कितना है, नैव किंचित करोमीति युक्तो मन्येत तत्त्ववितः पश्यन् स्मरन् स्पृशन् जिघ्रन् असनन् गच्छन् स्वपन् श्वसन् प्रलपन् विसर्जन गृह्णन् उन्मिषन् निमिषन् अपि इंद्रियाणि इंद्रियार्थेषु वर्तन्त इति धारयन्। ये दो शब्द में है, इतना बड़ा शब्द, मगर गुरु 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 ज्ञान मिला और गुरु ने ऐसा रटा दिया,
हम्म। कि वो आपके लिए सरल हो गया।
सरल हो गया और कुछ पता ही नहीं चल रहा कि हमें।
हम्म।
तो ऐसी सारे वेदों का जब तक हम गुरु धारण नहीं करेंगे तब तक बहुत सारी चीज़ों में तो अटक तो जाएंगे। ऐसी आध्यात्मिक क्षेत्र में भी, आध्यात्मिक क्षेत्र में आप लेकर मान लो, अभी हमारे साथ बहुत सारे लोग आते हैं, कई बार बैठते हैं हम, गुरुजी जब जाप करने को बैठते हैं तभी मन भटकता है, तो उसके लिए भी हमारे तो गुरुदेव ने बड़ा आसान उपाय बता दिया है।
हम्म। बिल्कुल।
हमारे गुरुदेव तो ये कहते हैं कि मन जहाँ जाता है वहीं जाने दो, आपकी माला तो जाप में है, इस माला को पकड़ के रखो, माला के साथ को मन पकड़ के रहेगा, और इस मन को जहाँ भी जाता है जाने दो।
हम्म। हम्म।
यत्रैव यत्रैव मनो मदीयं तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपं, यत्रैव यत्रैव शिरो मदीयं तत्रैव तत्रैव पदद्वयं ते।
हम्म।
यत्रैव यत्रैव मनोमदीयम, जहां जहां मेरा मन जाता है, छोड़ दो लगाम उसकी पूरी, जहां जाता जाने दो।
हम्म।
अब यहाँ है, फिर घर में है, अमेरिका, रूस, लंदन, जापान, फ्रेंड्स के पास है, कहीं जाने दो, मगर यत्रैव यत्रैव मनोमदीयम तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपम।
हम्म।
सोच ऐसी बना लो कि जहां जहां हमारा मन जाता है वहां सब उसी परमपिता परमात्मा का स्वरूप है, ऐसा भाव बना लो।
हम्म।
और आत्मा में परमात्मा है, आपके अंदर भी वही आत्मा है, मेरे अंदर भी वही आत्मा है, इन सब के अंदर आत्मा है, सारे भक्तों के अंदर वही आत्मा है।
हम्म, बस जानने और पहचानने की आवश्यकता है।
सबके पहचानने की आवश्यकता है।
जी।
तो नहीं, पहचानने में पहचानोगे कैसे?
हम्म।
मन में ऐसा बना लीजिए कि जहां मेरा मन जाता है, जो मुझे दिखाई देता है, वृक्ष है, ट्री है, इसके अंदर भगवान का वास है, सब जानते हैं, परमात्मा का वास है।
हम्म, परमात्मा का वास, बिल्कुल जी।
यत्रैव यत्रैव मनोमिद्यम तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपम, तुम्हारा ही स्वरूप है ये घर, मकान, कोठी, कार, बंगला सब कुछ है इसमें, तुम्हारे वाल में भी हर एक अंदर उनका स्वरूप है।
बिल्कुल।
ऐसा मन बना लीजिए। और फिर क्या करोगे?
बिल्कुल।
यत्रैव यत्रैव मनोमदीयम तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपम, यत्रैव यत्रैव शिरोमदीयम।
हम्म।
एक भाव और बना लीजिए इसके लिए, बहुत उपयोगी, कि जहां जहां मेरा सिर जाता है, हमारा एक बार जब अभ्यास हो जाएगा ना तो ऐसी हो जाएगा कि जहां जहां हमारा सिर जाता है, ऐसा भाव रखो कि तत्रैव तत्रैव पदद्वयं ते, कि उस परमपिता परमात्मा के दोनों चरण चरण मेरे सर से स्पर्श करते हुए हैं।
जी।
मैं इधर मुड़ता हूँ तो भी भगवान के चरण स्पर्श कर रहे हैं, और यहाँ भी दंडवत प्रणाम कर रहा हूँ तो भी, खड़ा हूँ तो भी भगवान यहाँ खड़े हुए हैं, ये मेरा मस्तक उनके चरणों में झुका हुआ है।
हम्म।
ऐसा मन बना लीजिए, आपका कल्याण है।
हम्म। जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। जी, बहुत खूबसूरत जानकारी आप हमें दे रहे हैं महाराज श्री।
चलिए
समय कम है लेकिन हम चाहेंगे चलते चलते संदेश स्वरूप आप ज़रूर कुछ बताएं हमें।
देखिए, संदेश तो ये है कि बहुत उपयोगी आपके लिए अपने जीवन को सार्थक करने के लिए।
हम्म।
अभी आप जो भी काम कर रहे हैं, पहली बात तो मैं बड़ा प्रसन्न हूँ कि आप श्रद्धा चैनल से जुड़े हैं।
जी।
और श्रद्धा का मतलब है, गीता में तो भगवान अर्जुन ने अर्जुन को ज्ञान दिया है, भगवान कृष्ण ने, श्रद्धावान लभते ज्ञानम,
जी बिल्कुल।
श्रद्धावान को ही ज्ञान प्राप्त होता है।
हम्म।
श्रद्धा चैनल को भी आप सब लोगों को एक संदेश के माध्यम से कि अपने जीवन में से जितना समय निकाल सको, ये नहीं कहते कि 24 घंटे में 24 घंटे दो, आप जितना अधिक से अधिक समय निकाल सकते हैं उतना निकालें। यदि ज़्यादा नहीं निकलता है तो अपना एक संकल्प लें कि 24 घंटे का समय होता है, इसमें से हमें केवल एक घंटा अपने लिए और उस परमात्मा के लिए निकालना है, इतने में कल्याण हो जाएगा, मुझे मेरा वायदा है।
महाराज श्री, आज भी आपकी तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार। नमस्कार। आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त, हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।